Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को बिल्कुल भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आगे आने वाले अच्छे अच्छे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज मैं बताने वाली हूँ अपनी वीडियो में दांतों को मोतियों की तरह कैसे चमकाएं, टीथ वाइटनिंग। आप देखेंगे आपके दांत एक मिनट में मोतियों की तरह चमकने लगेंगे। बस आपको करना क्या है, आपको सारी चीज़ें आपके अपने किचन में मिल जाएंगी और उनका यूज करके आप अपने दांतों को चमका सकते हैं। तो वो रेमेडी क्या है मैं वो आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो ये रेमेडी बनाने के लिए सबसे पहले हमको लेना है टूथपेस्ट। टूथपेस्ट वही जो हम अपने दांतों को साफ़ करने के लिए यूज़ करते हैं। आप टूथपेस्ट कोई सा भी ले सकते हैं। तो आप जो आपके पास अवेलेबल हो वो टूथपेस्ट ले लीजिए और एक आप कांच का ग्लास ले लीजिए। उसके अंदर आपको एक चम्मच टूथपेस्ट डालना है और उसके बाद उसके अंदर आपको एक नींबू का रस डालना है। नींबू के रस को आपको अच्छे से पेस्ट के साथ मिक्स करना है, अच्छे से हिला लेना है जब तक वो अच्छे से स्मूथ एक पेस्ट जैसा नहीं बन जाए। उसके बाद आपको क्या करना है कि उस में मिनरल वाटर लेना है, साफ़ मिनरल वाटर, और उससे आपको गिलास को भर देना है। और उसके बाद वो तीनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिला लेना है, बहुत अच्छे से एकदम लिक्विड में की तरह हो जाए। अब इसको यूज कैसे करना है वो देख लेते हैं। आपको इसको यूज करना है, सबसे पहले आपको ब्रश कर लेना है। ब्रश करने के बाद फिर आपको इस पानी से अपने जो दांत हैं, मुंह है, उसको साफ़ करना है। एक बार में ही आप देखेंगे कि आप फर्स्ट यूज़ में ही आपके जो दांत हैं वो बिल्कुल शाइन करने लगेंगे, मोतियों की तरह चमकने लगेंगे। और आपके जो दांतों पे टार्टर जमा हो गया है वो भी निकलने लगेगा। और आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो इसको पूरे वीक यूज कीजिए और दिन में आप एक से दो बार यूज कर सकते हैं। इस रेमेडी का यूज आप आ, जो आपके दांतों में ब्लीडिंग हो जाती है, कभी-कभी ब्रश आप कर रहे हो तो लग जाता है तो ब्लड आ जाता है, या आप जो है इसमें अगर आपके मुंह से बैड ब्रीथ आती है उसमें भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो ये कुल मिला के काफ़ी अच्छा है।
अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक के बटन को क्लिक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली में। ऐसी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए मैं लाती रहूँगी।
चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको ज़रूर क्लिक करें। एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है ताकि हम और भी आगे अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करें। मिलती हूँ फिर मैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक आप अपना बेहद ख्याल रखें। Thanks for watching my.